क्या बीजेपी को Ayodhya में DM ने हरवा दिया? क्या DM सपा के अधिकारी हैं? क्या अभी भी शासन में सपा की हनक है? क्या बीजेपी को Ayodhya में हराने में DM का हाथ था? दरअसल ये बातें हम नहीं, hanumangarhi के mahant raju das कह रहे हैं। लोकसभा चुनाव के बाद बीजेपी के गठबंधन एनडीए ने सरकार भले ही बना ली, लेकिन रामनगरी Ayodhya में मिली हार ने जो चोट दी वह किसी से पच नहीं रही है। जब से परिणाम घोषित हुए हैं तब से अपने अपने दावे कर रहे हैं नेता, राजनीतिक विशेषज्ञ से लेकर मीडिया और बीजेपी भी हार की समीक्षा कर रही है, तो वहीं बीजेपी भी हार के गुनाहगारों का पता लगा रही है। इसी बीच रामनगरी Ayodhya में हार की समीक्षा करने योगी सरकार के दो मंत्री पहुंचे थे। उनके साथ mahant raju das भी मौजूद थे। वहीं Ayodhya के जिलाधिकारी भी पहुंचे थे, लेकिन इसी दौरान कुछ ऐसा हुआ जिस पर जमकर बवाल हो गया। योगी सरकार के दो कैबिनेट मंत्रियों के सामने ही DM ayodhya nitish kumar और hanumangarhi के mahant raju das के बीच तीखी नोकझोंक होने लगी। खबरों के मुताबिक raju das DM पर भड़क गए और बोले कि इन्होंने ही हरवाया है यहाँ से बीजेपी को, जिस पर DM भी गुस्से में raju das पर भड़क गए और कहा जा रहा है कि इस बवाल के बाद raju das के सरकारी गनर को भी DM ने छीन लिया। वहीं कुछ लोग बीजेपी की समीक्षा बैठक में DM के बुलाने पर सवाल खड़े कर रहे हैं। उनका कहना है कि बीजेपी क्या DM के भरोसे चुनाव लड़ रही थी? पार्टी की बैठक में DM का क्या काम था? इस खबर में इतना ही। वैसे इस पूरे मामले पर आपकी क्या राय है कमेंट में जरूर लिखिए। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक शेयर करना ना भूलिए। धन्यवाद।